FITTER FIGHTER चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्त बिल्कुल तैयार रहिए क्योंकि इस बार मेट्रो पार, तो हमें मेट्रो का पेपर पार यदि करना है और फाइट करना है तो हम आज उसका बताने वाले हैं कि किस तरीके से हम मेट्रो की मेरिट लिस्ट में आ सकते हैं और पेपर को फाइट कर सकते हैं। हम स्टार्ट करते हैं किस तरीके से हमें करना है। सबसे पहले आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि हमारा जो यूपी मेट्रो के पेपर में जो <clears throat> क्वेश्चन पेपर आना है वो हंड्रेड नंबर का पेपर आएगा और हंड्रेड नंबर के पेपर में ये हमारे पांच पार्ट रहेंगे। एक सबसे पहला पार्ट सेवेंटी फाइव नंबर का रहेगा, दूसरा पाँच नंबर का, फिर पाँच नंबर का, फिर पाँच नंबर का और फिर दस नंबर का रहेगा। तो जो हमारे यूपी मेट्रो के फॉर्म भरने वाले हैं उसमें बहुत अधिक संख्या में फॉर्म भरेंगे क्योंकि एम्प्लॉयमेंट कम हो रहा है। तो इस भीड़ भाड़ से बाहर निकलने के लिए हमें सबसे पहले मेरिट में आना पड़ेगा। मेरिट में आने के लिए जो हमारी भीड़ भाड़ होती है उससे हमें थोड़ा सा भीड़ से हटना पड़ेगा। तो हम कैसे हट सकते हैं? तो सबसे जो अच्छा माध्यम हमारे पास है सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की जो हमारी थ्योरी आती है, जो फिटर थ्योरी आएगी या इलेक्ट्रीशियन जो थ्योरी आएगी, ये थ्योरी का जो हमारा सबसे मेन पार्ट जो होता है ये सेवेंटी फाइव नंबर का रहेगा। और इससे क्या होगा, सेवेंटी फाइव नंबर में यदि आप सत्तर नंबर या सत्तर के थोड़ा पीछे अड़सठ या उनहत्तर नंबर यदि आप लाते हैं तो आप जो भीड़ भाड़ पेपर देने जाएंगे आप उससे अलग हो जाएंगे। <clears throat> लेकिन इस तरीके के कई बच्चे रहेंगे जो सत्तर नंबर लाएंगे, उनहत्तर नंबर लाएंगे, तो उनकी संख्या भी बहुत अधिक हो जाएगी जो भीड़ से हट के रहेगी। तो हमें उस जो हमारी सत्तर नंबर वाली मेरिट लिस्ट वाले जो बच्चे रहेंगे उनको फिर हमें कैसे फाइट करना है तो उसको मैं बताता हूँ किस तरीके से हम फाइट करेंगे। हम अभी हमने पचहत्तर नंबर से हमने सेवेंटी फाइव नंबर में लगभग पैंसठ से सत्तर नंबर लाए। तो जब हम पैंसठ से सत्तर नंबर लाए थ्योरी में तो हम भीड़ भाड़ से अलग हो गए। लेकिन भीड़ भाड़ से जो बच्चे अलग हुए उनकी संख्या भी काफ़ी अधिक है, तो उनको भी हमें फाइटिंग देना है। तो उनको फाइटिंग देने का एक माध्यम है हमारे पास, वो माध्यम है five plus five plus five plus ten. ये ये क्या है? ये है थ्योरी से हट करके। तो पाँच नंबर की इसमें मैथ आएगी, मैथ आएगी, पाँच नंबर की इसमें रीजनिंग आएगी और पाँच नंबर की इसमें इंग्लिश आएगी, इंग्लिश, और दस नंबर का जीके एंड जीएस आएगा, जीके एंड जीएस। तो इसमें हमारे लिए कौन बेस्ट माध्यम है? जो मैथ है ये हमारे लिए फाइटिंग माध्यम है। इससे हम जो बच्चे थ्योरी में बहुत अच्छे हैं उनको हम फाइटिंग दे सकते हैं क्योंकि हमारी भी थ्योरी अच्छी है। तो थ्योरी में नंबर पा करके प्लस मैथ में नंबर लाएंगे, रीजनिंग में भी हमें अच्छे नंबर लाना पड़ेगा, तो रीजनिंग भी एक हमें नौकरी दिलवाने में बहुत हेल्प करता है। इंग्लिश में भी हमें अच्छा करना कोशिश करना पड़ेगी, और इसमें जीके एंड जीएस, तो जीके को मैं छोड़ देता हूं क्योंकि जीके का एक बहुत बड़ा syllabus होता है, लेकिन मैं जीएस कह देता हूं, जीएस में भी हमें करना पड़ेगा। तो हमारे ये चार माध्यम ऐसे हैं जिसका उपयोग करके हम भीड़ भाड़ से अलग होकर फाइटिंग दे सकते हैं, जिनमें मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाएं और वीडियो देखें, उसमें मैं सारे वीडियो अपलोड कर रहा हूं, थ्योरी के भी कर रहा हूं, जिससे आप भीड़ से अलग हो जाएंगे। Math, reasoning, English and GS, इसके भी वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं, तो आप तैयारी करें और फाइट करें। आज के लिए इतना ही, ओके, बाय बाय।